सो नेखते हैं हम लोग यहाँ पर 23 नंबर चीक है? 23 नंबर मेंने क्या करा कि इन फिगर 7.142 ट्रेंगल A, B, C is a rectangle राइट अंगल अट C ट्रेंगल A, B, C is a राइट अंगल अट C, चीक है? अचाए, D, E जो है पर्पेंडिकुलर है A, B पे प्रूड ट्रेंगल A, B, C जो होगा सिमलर होगा A, D, E के यह दिखाना है and find the length of A, E and D, E चलिए हम लोग इसके लिए देखते हैं हमारे पास पहले given जो है न उसको लिख लेते हैं ट्रेंगल A, B, C is a राइट अंगल अट C and D, E परपेंडिकुलर A, B to prove to prove triangle A, B, C similar to triangle A, D, E and find भी करना है find length किसका किसका A, E क्या and D, E क्या चलिए अब इसको हम लोग इसका solution लेखता है prove देखते हैं solution लेखते हैं हम लोग देखिए हैं सबसे पहला काम करते हैं इन सबको find करना है ना इन दोनों को A, E, E और D, E को तो एक काम करते हैं पहले A, B नहीं क्यान लेते हैं तो इन triangle A, B, C इसकी जोड़त पड़ेगी अभी आगे A, B equal to हो जाएगा root under B, C का square और plus में A, C का square root under 12 का square और plus में 5 का square 144, 25 यानि root under 169 तो ले 13 cm हो जाएगा अब इसके बाद हम लोग आगे यहाँ देखते हैं अब चलते हैं इसके बाद इन दोनों triangle A, B, C and triangle A, D, E इन दोनों triangle के लिए जहांत देखिएगा A, B, C and A, D, E के लिए ठीक है यहाँ देखिए तो इन दोनों के लिए देखिए क्या हो जाएगा पहला तो इसमें angle C है और इसमें angle E है यानि कि आप D, E, A भी लिए सकते हैं इच नाइंटी है और angle A दोनों triangle में है angle A equal to में angle A common है ठीक है तो यहाँ समल लिए सकता है कि triangle A, B, C similar हो जाएगा triangle A, D, E, K angle angle similarity से अब यह similar हो गया तो हमनों जानते हैं क्या जानते हैं कि if two triangles are similar are similar than ratio of its corresponding side its corresponding sides corresponding sides are equal इसके corresponding sides का ratio क्या हो जाएगा equal हो जाएगा ठीक है तो A, B, C triangle में हम लोग side जैसे अगर माल लीजिए हम लोग इसमें जैसे माल लेते हैं A, B लेते हैं इसमें A, D हो जाएगा इसमें जैसे A, C लेते हैं इसमें A, E हो जाएगा इसमें अगर हम लोग लेते हैं B, C तो इसमें D, E हो जाएगा जो कि हमें find भी करना है तो A, B के value A, B के value हमारे पास है अभी निकाले थो उपर 13 अच्छा A, D के value 3 A, C के value 5 A, E के value निकालना है B, C के value 2L D, E के value निकालना है चलिए तो इक्वेट कर देता लग लग दो देखिए इधर हो जाएगा सेंटीमेटर सेंटीमेटर अटा दे इसको इस तर इसको डिवाइड में बिजाएगा तो A, E equal to में यहाँ से क्या आ जाएगा यहाँ आ जाएगा 35, 15 और बाई में 13 सेंटीमेटर ठीक है अच्छा और यहाँ पर D, E equal to में क्या हो जागा 36 और में 13 सेंटीमेटर इतना ही रहना दरता है समझगा कोई दिक्कत नहीं है